इस क्वेश्चन में लाइन एल और लाइन एम एक दूसरे के पैरेलल है। पैरेलल बोलने का मतलब ये है कि इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो कभी भी चेंज नहीं होगी, चाहे हम इन दोनों को कितना भी आगे क्यों ना बढ़ा लें, है ना। ये दोनों आपस में एक दूसरे को कभी भी टच या कट नहीं करेंगी, इन्हें हम चाहे कितना भी आगे बढ़ाएं, ठीक है। और हमें एक ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा है, ये एक लाइन खींची हुई है बीच से, और इसका जी जो बाहर वाला एंगल है वो 125 डिग्री है, 125 है ना, एक्सटीरियर एंगल। और हमसे x पूछा हुआ है, और ये जो लाइन है इसने 90 डिग्री का एंगल बनाया है इस लाइन M से, ठीक है, ये क्वेश्चन है। और अब हम जानते हैं कि किसी भी स्ट्रेट लाइन का जो एंगल होता है, जैसे कि ये अगर ये स्ट्रेट लाइन खींच दिया मैंने, तो ये जो एंगल होता है ना ऊपर वाला, ये 180 डिग्री होता है। किसी भी स्ट्रेट लाइन में जो ऊपर वाला एंगल होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री, ऊपर से 180 डिग्री और नीचे से भी 180 डिग्री, इसीलिए टोटल होता है 360 डिग्री। तो ये जो 180 डिग्री एंगल है, हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो स्ट्रेट लाइन बन रहा है, है ना, ये वाला जो पूरा स्ट्रेट लाइन है ये तो 180 होना चाहिए टोटल, उसमें से 125, 125 तो ये खा गया, तो बचा कितना, 180 में से 125 ये अगर खा गया तो ये कितना, इसको कितना मिलेगा, 55, है ना। अगर मेरे पास 180 रुपये थे, पैसे थे, 125 खर्च हो गए तो 55 बचा, सिंपल। अब, अब हम जानते हैं ये तो ट्रायंगल दिख रहा है हमें, ये जो शेप है, ये जो इसकी जो तस्वीर है, फोटो है, वो तो ट्रायंगल जैसी है। तो ट्रायंगल में तो तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है, तो ये तो 90 बताया है, देखो ये सिंबल का मतलब है 90 डिग्री, ये तो 90 डिग्री है बोला है हमसे क्वेश्चन में, 90 डिग्री ये 55 डिग्री है, तो इसको कितना मिलेगा, तीनों को 180 मिलना था, 90 ये खा गया, 55 ये खा गया, बचा कितना, सोचो। 90 प्लस 55 कितना होता है, 145, तो 145 खा गए ये दोनों 180 में से, तो बचा कितना, 35, सिंपल। तो x कितना आ जाएगा, 35, है ना। तो हमारा आंसर कितना हो गया यहाँ पे, x equal to thirty five degree, ठीक। तो ये ख़त्म हो गया यहीं पे। अब इसको एक और तरीका मैं बताता हूँ सॉल्व करने का। जैसे अगर यहाँ पर जब हमने सोच लिया था कि ये पूरा 180 होना चाहिए, 180, उसमें से 55, तो ये 125 ये खा गया, तो 55 इसको मिला, है ना, ये 55 हो गया ये वाला एंगल। तो हम जानते हैं कि यहाँ देखो जेड जैसा बन रहा है, है ना, ये जेड जैसा बन रहा है। तो मैंने पहले भी बताया कि अगर कहीं पे जेड जैसा बनता हो, है ना, ये जेड अगर कहीं पे जेड बन रहा हो, चाहे ऐसे बन रहा हो, चाहे ऐसे बन रहा हो तो इसमें जो अल्टरनेट एंगल होते हैं वो बराबर होते हैं। जितना ये होगा उतना ही ये वाला होगा, जितना यहाँ पे होगा उतना यहाँ पे होगा। तो ऐसा ही यहाँ पे है, अगर ये 55 है तो यहाँ से ये भी 55 हो जाएगा, ये वाला इतना सा ये भी 55 हो जाएगा, है ना, क्योंकि यहाँ अल्टरनेट एंगल इक्वल होते हैं, ये दोनों लाइन पैरेलल है, इसीलिए हम ऐसा कर सकते हैं कि यहाँ पे जेड जैसा बन रहा है ना, ये ये मिरर इमेज है, उल्टा करके पलट के जेड को कैसे रखा गया है, तो ये 55 है तो ये भी 55 हो गया, अल्टरनेट एंगल। तो अब ये टोटल 90 होना चाहिए यहाँ से यहाँ, क्योंकि यहाँ भी 90 है, तो ये ये और ये दोनों पैरेलल है, तो जितना एंगल ये जो लाइन है, जो एंगल इससे बनाएगा वही एंगल ये ये वाली लाइन इससे भी बनाएगा, है ना, तो ये भी टोटल 90 होना चाहिए। तो 55 में कितना ऐड कर दे जो 90 हो जाए, 35, 55 प्लस 5 60 और 30 90, तो यहाँ से भी दिख रहा है कि 35 होना चाहिए एक्स, ठीक।